जय श्री राधे, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सब बहुत बढ़िया होंगे। तो पिछली वीडियोस में हमने आपको 5.1 के प्रश्न क्रमांक 20 तक सभी क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिए थे और काफ़ी टाइम से हमने आपको 5 चैप्टर की वीडियो नहीं दे पाए थे, इसलिए काफ़ी सारे बच्चे हमसे पूछ भी रहे थे कि सर अगले क्वेश्चन हमको आप कब तक करवाएंगे। तो अब से कंटिन्यू बेसिस पर आपको वीडियोस मिलेंगी जिसमें हम 5 चैप्टर आपको कवर करवाएंगे, उसके बाद 6 चैप्टर हम स्टार्ट कर देंगे। अभी लाइव क्लास में हमारा 7 चैप्टर चल रहा है समाकलन, तो शाम को साढ़े नौ, सॉरी, नौ बजे आप लाइव में भी जुड़ सकते हैं जिसमें हम समाकलन अभी पढ़ा रहे हैं, ठीक है। चलिए आज हम करने वाले हैं प्रश्न क्रमांक 21 और 22 बहुत ही शानदार और बेसिक तरीके से, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है 22वें का फर्स्ट, एफ एक्स बराबर sine x plus cos x, निम्नलिखित फलनों के सांतत्य पर विचार करना है, ठीक है। विचार क्या करना है, हमें बताना है कि भाई ये संतत है या नहीं। अब यहाँ पर कुछ फॉर्मेट मैं आपको बता रहा हूँ जो कि आपको याद रखने हैं ताकि ये सारे क्वेश्चन आप कर पाएं। एक क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा, बाकी आप खुद से भी कर पाएंगे, इतना ईजी ये क्वेश्चन है। सारे क्वेश्चन लगभग एक ही फॉर्मेट के हैं, तो मैं यहाँ पर कुछ चीजें लिख रहा हूँ। माना, माना एच एक्स व जी एक्स दो संतत फलन है, <clears throat> संतत फलन है। देखो हमने एच एक्स और जी एक्स दो फलन माने हैं जो कि संतत हैं। अब यदि दो संतत फलनों को आप जोड़ रहे हो या घटाओ या गुणा करो या भाग दो, वो संतत ही होते हैं। कहने का मतलब एच एक्स और जी एक्स संतत हैं तो H x plus g x ये भी संतत होगा, एच एक्स माइनस का जी एक्स ये भी संतत होगा, एच एक्स भागित जी एक्स ये भी संतत होगा, और H x into g x ये भी क्या होगा, संतत होगा, ठीक है। साथ ही हम ये भी जानते हैं कि प्रत्येक अचर फलन या अचर पद एक संतत फलन होता है। जैसे कोई भी अचर संख्या है, 1 हो गया, 2 हो गया, 3, ये सब संतत ही होते हैं। बात समझ गए? चलिए बहुत बढ़िया। अब इस चीज को अपन यहाँ से हटा देते हैं और क्वेश्चन करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है एफ एक्स बराबर sine x plus cos x, sine x plus cos x. यहां पर हम क्या करेंगे, एच एक्स मान लेंगे साइन एक्स को और कॉस एक्स मान लेंगे, जी एक्स मान लेंगे कॉस एक्स को। अब देखो आप डायरेक्टली भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, बट अलग-अलग मान के करोगे तो जल्दी हो जाएगा, ठीक है, और आपको कंफ्यूजन भी नहीं होना होगा, ठीक है। तो माना <clears throat> माना एच एक्स, एच एक्स बराबर साइन एक्स और जी एक्स बराबर हमने क्या मान लिया, कॉस एक्स। अब देखो साइन एक्स संतत होता है, हम पहले से प्रूव कर चुके हैं क्वेश्चन नंबर 20 19 में, ठीक है। अब फिर भी लेकिन मैं आपको एक बार और बता देता हूं यहाँ पर, तो देखना x बराबर c पर, x बराबर c पर हम एच एक्स और जी एक्स दोनों के ही संतत की जांच कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे एच एक्स। एच एक्स हमें क्या दिया गया है, एच एक्स बराबर है साइन एक्स। तो x बराबर c पर हम इसकी लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे, यानी जिसको हम बोलते हैं L H L. Left hand limit का फॉर्मूला होता है limit x tends to c पर जांच कर रहे हैं तो c minus H x.
h x, ठीक है। देखना लिखेंगे एक बार हम limit h tends to c minus h x का मान कितना है, साइन एक्स है, साइन एक्स। लेकिन हम यहाँ पर क्या करते हैं, x बराबर c माइनस एच रखते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए। अगर राइट हैंड लिमिट होगी तो आप c प्लस एच रखेंगे, ठीक है। इससे ये फलन h टेंडिंग टुवर्ड जीरो हो जाता है और यहाँ पर आप लिखेंगे equal limit h tends to zero और यहाँ पर हो जाएगा आपका साइन x की जगह आपने रख दिया c माइनस एच। यहाँ पे h का मान जीरो रखोगे तो c माइनस जीरो सी ही आएगा, यानी हमारे पास बचेगा क्या, साइन c। ये एल एच एल का मान आ गया, ठीक है। अब हम आर एच एल निकालेंगे तो आर एच एल बराबर हो जाएगा limit limit x tends to c plus और एच एक्स। अभी केवल हम एच एक्स की बात कर रहे हैं, एच एक्स करेंगे इसी प्रकार से जी एक्स हो जाएगा और फिर हमारा क्वेश्चन प्रूफ हो जाएगा। तो देखो भाई यहाँ पर हम लिखेंगे limit h tends to zero, इस बार मैंने डायरेक्ट लिख दिया, और यहाँ हमारे पास क्या है, साइन एक्स। तो साइन एक्स की जगह हम क्या रखेंगे, सी प्लस एच रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें लेफ्ट हैंड लिमिट निकालनी है, सॉरी राइट हैंड लिमिट निकालनी है। यहाँ पर हमने x बराबर c माइनस एच माना था, यहाँ पर आप x बराबर c प्लस एच मानेंगे, h की लिमिट जीरो हो जाएगी। बात समझिए, मैंने डायरेक्ट लिख दिया है। तो इससे क्या होगा, h का मान जीरो रखोगे, c प्लस जीरो जीरो ही होता है, इसलिए h ये हो जाएगा आपका लिमिट हट जाएगी और आपके पास क्या आ जाएगा, साइन एक्स आ जाएगा। यानी आर एच एल भी कितना आ गया, साइन सी आ गया, सॉरी। अब हमें क्या निकालना है, एफ सी का मान, सॉरी एफ सी नहीं एच सी का मान। एच एक्स की जगह क्या है अपने पास, एच एक्स बराबर है साइन एक्स, एक्स की जगह आप क्या रखेंगे सी, तो एच सी का मान भी कितना आ जाएगा साइन सी। तो हम लिखेंगे चूंकि चूंकि एल एच एल बराबर है आर एच एल बराबर है साइन, या हम लिख सकते हैं एच सी, सबका मान क्या आया, साइन सी आया। तीनों मान बराबर हो रहे हैं, यानी कि x बराबर c पर एच एक्स संतत है। तो हम लिखेंगे अतः, अतः अब जहां पे c क्या है, c बताना मैं भूल गया, c कोई भी वास्तविक संख्या होती है, कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है, ठीक है। अतः x बराबर c पर एच एक्स संतत है, एच एक्स संतत है। बात समझ में आ गई। दूसरा देखना, अब हम जी एक्स को प्रूव करेंगे इसी प्रकार से। तो जी एक्स के लिए आप क्या लिखेंगे, जी एक्स के लिए हमें दिया गया है कॉस एक्स, तो इसकी जांच भी हम x बराबर c पर कर लेते हैं। तो सबसे पहले निकालेंगे L H L, L H L बराबर होता है limit x tends to c minus f x, limit x tends to c minus, sorry g x लिखना था मैंने एफ एक्स लिख दिया, तो यहाँ जी बना लो जी, जी एक्स का मान हमारे पास कितना है कॉस एक्स, तो यहाँ लिख देंगे कॉस एक्स। अब यहाँ पे सुनिएगा, हमें लेफ्ट हैंड लिमिट निकालनी है, इसलिए हम क्या करेंगे, एक्स का मान वही रखेंगे सी माइनस एच, तो यहाँ से एच की लिमिट क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। अब हम मान रख देंगे, लिमिट हो जाएगी हमारी एच टेंडिंग टुवर्ड जीरो, यहाँ पर हो जाएगा कॉस एक्स की जगह आप रखोगे सी माइनस एच, <clears throat> एच की लिमिट यहाँ पे जीरो रख दोगे तो सीधा सी बचेगा, यानी ये हमारे पास कितना आ गया कॉस सी। अब आर एच एल निकाल लो, तो आर एच एल के लिए थोड़ा सा शॉर्ट कर लेंगे अपन, डायरेक्ट लिमिट रख देंगे। देखना limit h tending to zero और यहाँ पर हो जाएगा आपका क्या कॉस सी प्लस एच। मैंने डायरेक्ट क्यों किया, क्योंकि सवाल बहुत बड़ा हो जाएगा, इतना बड़ा भी नहीं करना अपन को, चार ही नंबर में आएगा, ठीक है। खैर जैसे हमने ऐसे किया यहाँ पर किया था, सेम उसी तरीके से आपको यहाँ पर करना है, ठीक है। और एल एच एल, जब आर एच एल निकालते हैं तो सी प्लस एच रख देते हैं एक्स की जगह। अब क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये हो जाएगा, देखो एच की लिमिट जीरो रखोगे जीरो, यानी सीधा कितना आ जाएगा आपके पास कॉस सी आ जाएगा। अब आपको जी सी निकालना है, यानी जी एक्स में एक्स की जगह सी रखना है, तो ये भी कितना आ जाएगा बेटा कॉस सी आ जाएगा एक्स की जगह, ठीक है। यानी हम कह सकते हैं कि एक्स बराबर सी, हम लिखेंगे पहले चूंकि एल एच एल बराबर आ गया आर एच एल बराबर आ गया जी सी, ठीक है। कहने का मतलब आप लिखेंगे <clears throat> आप लिखेंगे चूंकि, देखो चूंकि एल एच एल बराबर आर एच एल बराबर आ गया जी सी, बराबर में कितना आ गया कॉस सी, तो हम लिखेंगे अतः जी एक्स एक संतत फलन है, अतः जी एक्स एक संतत फलन है, एक संतत फलन है। इसलिए इसलिए एफ एक्स बराबर, एफ एक्स बराबर क्या था भाई, sine x plus cos x, sine x की जगह आप क्या लिखेंगे एच एक्स, कॉस एक्स की जगह आप क्या लिखेंगे जी एक्स। देखो एफ एक्स बराबर क्या हो गया h x plus g x, और अभी मैंने आपको क्या बताया था कि जब एच एक्स और जी एक्स दोनों ही संतत हैं तो उनका प्लस करो माइनस करो वो भी संतत ही होता है। तो यहाँ पर प्लस हो रहा है h x plus g x, तो हम लिखेंगे इसलिए एफ एक्स बराबर h x plus g x भी संतत फलन है, भी संतत होगा। अतः हम कह सकते हैं अतः एफ एक्स बराबर sine x plus cos x एक संतत फलन है, एक संतत फलन है, ठीक है भाई। ये हो गया आपका बाईसवें का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, ठीक है। चलिए अब ये बी पार्ट यहाँ पर दिया हुआ है, देखें <clears throat> फर्स्ट पार्ट हमने कर लिया। अब इसका बी और सी पार्ट बिल्कुल सेम टू सेम है। बी पार्ट जो आप देख रहे हैं ना, साइन एक्स माइनस का कॉस एक्स, प्लस की जगह केवल आपको क्या रखना है माइनस, तो हमें पता है चाहे प्लस करें चाहे माइनस, एच एक्स और जी एक्स दोनों को मान लेना, दोनों को संतत प्रूव कर देना बिल्कुल इसी प्रकार से, और लिख देना लास्ट में जाके कि एफ एक्स बराबर h x minus g x भी एक संतत फलन होगा। इसी प्रकार से थर्ड वाला आपको करना है, sine x into cos x दिया है, साइन एक्स को एच एक्स मानना, कॉस एक्स को जी एक्स मानना, दोनों को अलग अलग करके प्रूव कर लेना कि संतत है, होते ही हैं संतत, बस प्रूव करना है आपको, ठीक है। और बाद में लिख देना एफ एक्स बराबर h x into g x भी संतत होगा। आई होप आप लोग ये क्वेश्चन कर पाएंगे। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस की तरफ।
चलिए, जैसे हमने 21वां क्वेश्चन किया है, ठीक उसी प्रकार से आपको 22वां करना है। बस ये जो कोसाइन, कोसेकेंट, सेकेंट, कोटेंजेंट लिखे हैं, ये कॉस एक्स है, ये कॉसेक एक्स है, ये सेक एक्स है और ये कॉट एक्स है। तो हम लिख लेते हैं सबसे पहले एफ एक्स बराबर, फर्स्ट वाला जो कोसाइन है ना उसको कॉस एक्स लिख लो। सबसे पहले तो आप इसको क्या लिखेंगे, कॉस एक्स। अभी हमने प्रूव किया था कि भाई कॉस एक्स एक संतत फलन होता है, तो होता है, बट एक बार और मैं आपको बता देता हूं ताकि कोई कंफ्यूजन आपको ना रहे। अब यहाँ पर कोई भी बिंदु नहीं है कि भाई किस बिंदु पर जांच करना है, तो जब आपको कोई बिंदु नहीं दिया जाता है तब आप अपने मन से कोई भी बिंदु ले सकते हैं, x बराबर c ले लो, m ले लो, k ले लो, क्योंकि कोई भी वास्तविक संख्या वो हो, हो सकती है, ठीक है। तो हम x बराबर c पर, c पर जांच कर लेते हैं, जहां c बिलोंग्स टू r कर दो, मतलब c कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है, काम खत्म। तो LHL निकाल लूं। LHL के लिए फॉर्मूला होता है limit x tends to c minus f x. Limit x tends to c minus f x की जगह हमने cos x रखा। अब हम x का मान क्या रखेंगे, c माइनस एच रखेंगे, क्योंकि हम लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल रहे हैं इसलिए माइनस लगाया, ठीक है। अब यहाँ से h की लिमिट हो जाएगी जीरो। अब ये h की लिमिट जीरो कैसे बनती है, पिछले सवालों में आपको बता चुका हूँ। पुरानी वीडियोस अगर आपने नहीं देखी हैं और आपको वो सवाल क्लियर नहीं है तो आप वो क्लियर जरूर कर लीजिएगा, तभी आपको आगे के सवाल अच्छे से समझ में आएंगे। लिमिट जीरो कैसे होती है, ये सारी चीजें मैं बता चुका हूँ, ठीक है। खैर, तो उस पर अभी हम ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ऑलरेडी वीडियोस हैं तो आप वहां से क्लियर कर सकते हैं। खैर, यहाँ पर देखें h की लिमिट जीरो हो जाएगी, तो अब हम क्या लिखेंगे, limit h tending to zero, और यहाँ क्या आ जाएगा, cos x की जगह हमने रख दिया c माइनस एच। एच की लिमिट जीरो रखोगे तो c माइनस जीरो जीरो ही होता है, सॉरी c माइनस जीरो c ही होता है, तो cos c आ जाएगा। कितना आ जाएगा भाई, cos c। ये LHL बराबर आ गया। LHL का मान कितना आ गया, cos c आ गया। अब RHL निकाल लो, RHL देखना बेटा, RHL निकालना हमको। <clears throat> RHL के लिए फॉर्मूला हम रखते हैं limit x tends to c plus, और यहाँ पर आ जाता है एफ एक्स, तो ये हो जाएगा limit x tends to c plus f x की जगह हम cos x रखेंगे। अब यहाँ पर हम x की जगह c प्लस एच मान लेते हैं, जिससे h की लिमिट क्या हो जाती है जीरो, और यहाँ पर आप लिखेंगे limit h tends to zero, यहाँ पर लिखेंगे हम cos x की जगह रखेंगे c प्लस एच। अब h की लिमिट जीरो रखेंगे तो c प्लस जीरो हो जाएगा, और c प्लस जीरो क्या होता है, c ही होता है, इसलिए आपका क्या आ जाएगा, यहाँ पर भी cos c आ जाएगा। बात समझ गए। तो यहाँ से ये क्या आ गया भाई, RHL आ गया। RHL और LHL दोनों ही बराबर हैं। अब हम बिंदु का मान निकाल लेते हैं, तो अब हम क्या निकालेंगे, एफ सी, एक्स की जगह c रख दो बस। एफ एक्स का मान cos x था, तो एफ सी का मान क्या हो जाएगा, cos c हो जाएगा। तो हम लिखेंगे चूंकि LHL बराबर है RHL के और ये बराबर है एफ सी के, अतः एफ एक्स अर्थात एफ एक्स को हमने क्या माना था, कॉस, अर्थात कॉस एक्स एक संतत फलन है, संतत फलन है। बात समझ गए? चलिए बहुत बढ़िया। अब अगला क्या है, कॉसेकेंट है और सेकेंट है कॉटेंजेंट है। अब देखो अगला एक क्वेश्चन और मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी आप खुद से भी कर सकते हैं, बस समझ लो एक बार करना क्या है और कैसे करना है। देखो कॉस तो हम पहले भी कर चुके हैं, लेकिन कॉसेक अभी तक नहीं किया, तो कॉसेक को करने का क्या तरीका है वो हम देखते हैं अगले पेज पर। तो इसको हम मान लेते हैं एफ एक्स बराबर, एफ एक्स बराबर कोसाइन को क्या लिखेंगे हम, कॉसेक एक्स, कॉसेक एक्स। अब देखना बेटा, इसको हम लिखेंगे एफ एक्स बराबर कॉसेक को हम एक बटे साइन लिख सकते हैं, और हमें पता है एक भी संतत फलन होता है, क्योंकि एक क्या है अचर, और प्रत्येक अचर फलन एक संतत फलन होता है, या हम कह सकते हैं कि प्रत्येक अचर पद एक संतत फलन होता है, ठीक है। और साइन एक्स हम पहले ही प्रूव कर चुके हैं कि संतत होता है, बट करना कैसे, एक क्वेश्चन और देख लो, बाकी फिर आप होमवर्क में कर सकते हैं, ठीक है। खैर इसको देखें और मैं तरीका बताऊंगा कि आगे क्वेश्चन आपको कैसे करना है, ऐसे नहीं छोड़ूंगा, ठीक है। तो इसको आप एच एक्स मान लो, एच एक्स बराबर क्या मान लिया एक, और जी एक्स बराबर मान लिया साइन एक्स, ठीक है। तो हम लिखेंगे सबसे पहले, चूंकि हम जानते हैं, जानते हैं कि अचर पद, अचर पद एक संतत फलन है, होता है, एक संतत फलन होता है, इसलिए एच एक्स बराबर एक, एक संतत फलन है, एक संतत फलन है, यानी एच एक्स का तो काम खत्म हो गया दो लाइन में। अब जी एक्स को प्रॉपर तरीके से हमें करना पड़ेगा, तो जी एक्स की जगह हम क्या लिखेंगे, अब जी एक्स, तो जी एक्स के लिए हम लिखेंगे एक्स बराबर सी पर जी एक्स बराबर साइन एक्स के सांतत्य की जांच, सांतत्य की जांच करना है हमको, ठीक है। देखना सबसे पहले हम निकालेंगे L H L, L H L का फॉर्मूला लिखेंगे limit x tends to c minus f x, limit x tends to c minus f x का मान है साइन एक्स, तो साइन एक्स रख दिया। अब हम क्या रखते हैं, यहाँ से x बराबर रखते हैं c माइनस एच, एच की लिमिट हो जाती है जीरो। यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, limit h tending to zero, और यहाँ पर आ जाएगा आपका क्या, साइन एक्स की जगह हमने क्या रखा है c माइनस एच, तो c माइनस एच, एच की लिमिट जीरो रखोगे तो साइन सी ही बचेगा, और लिमिट लिखना बंद कर देंगे, क्या आ जाएगा सीधा साइन सी, यानी एल एच एल कितना आ गया साइन सी। अब आर एच एल निकालो फटाफट से, आर एच एल क्या हो जाएगा अभी, आर एच एल हो जाएगा limit x tends to c plus sine x, direct रख दिया, एफ एक्स ना लिख के मैंने सीधा साइन एक्स लिख दिया, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, एक्स बराबर रखेंगे सी प्लस एच, जिससे एच की लिमिट हो जाएगी जीरो, और यहाँ पर आप लिखेंगे limit h tends to zero sine c plus h. अब एच की लिमिट जैसे ही आपने जीरो रखी तो एच जीरो हो जाएगा, यानी साइन सी ही बचेगा, क्या बचेगा साइन सी, ठीक है। अब हम निकालेंगे किसका मान, ये तो आ गया आर एच एल का मान, एल एच एल का आ गया। अब हमें चाहिए जी सी का मान, तो जी सी बराबर भी कितना आ जाएगा साइन सी, जी एक्स बराबर साइन एक्स था, जी सी बराबर साइन सी आ गया। तो हम लिखेंगे चूंकि एल एच एल बराबर है आर एच एल और बराबर है जी सी, तीनों का ही मान कितना है साइन सी। अतः हम कह सकते हैं अतः जी एक्स एक संतत फलन है, जी एक्स एक संतत फलन है, ठीक है। अब देखना बेटा, जब जी एक्स संतत है, एच एक्स संतत है, तो एफ एक्स बराबर जी एक्स, एच एक्स बटे जी एक्स भी संतत होगा। देखो एक की जगह आप क्या लिखेंगे एच एक्स और साइन एक्स की जगह क्या लिखेंगे जी एक्स, तो आप क्या लिखेंगे, चलो अगला क्वेश्चन यहां देख लो। देखो <clears throat> हम लिखेंगे चूंकि एच एक्स, एच एक्स व जी एक्स दोनों संतत हैं, संतत हैं, अतः एफ एक्स बराबर हमने क्या लिखा था एक बटे साइन एक्स, एक की जगह हमने क्या माना है एच एक्स, साइन एक्स की जगह जी एक्स, तो एच एक्स बराबर एच एक्स बटे जी एक्स, एफ एक्स बराबर एच एक्स बटे जी एक्स भी संतत है, संतत है, संतत है। अतः एक बटे साइन एक्स अर्थात, अर्थात कॉसेक एक्स भी संतत फलन है, संतत फलन है। ये हो गया प्रूफ, बात समझ गए। आप सुनिए, देखो भैया <clears throat> कोसाइन हो गया और कॉसेक हो गया। अब आपको सेक करना है और कॉट करना है। क्या करना है आपको प्रूफ, सेक एक्स कैसे संतत होगा और कॉट एक्स कैसे संतत होगा। तो सेक को आप लिख लेना एक बटे कॉस, ये आपका एच एक्स हो जाएगा, ये आपका जी एक्स हो जाएगा। जैसे हमने प्रूफ किया वैसे करके आपको करना है होमवर्क में, और कमेंट करके मुझे बताना कि यस सर हमने कर लिया करने के बाद, ठीक है। और कॉट को आप कैसे प्रूव करोगे, कॉट को आप लिखोगे sine x sorry cos x बटे साइन एक्स, ठीक है। इस प्रकार से आपका कॉट एक्स प्रूफ हो जाएगा। इसको एच एक्स मान लेना, इसको जी एक्स, दोनों को अलग अलग प्रूफ करके लास्ट में लिख देना एच एक्स और जी एक्स संतत है, इसलिए एफ एक्स बराबर कॉट एक्स भी संतत फलन होगा। बाकी ये जो क्वेश्चन मैंने करवाए हैं इनका पीडीएफ सॉल्यूशन का आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आपको ये क्वेश्चन ना बन पाए तो मुझे कमेंट कर देना, इनका भी सॉल्यूशन का पीडीएफ मैं टेलीग्राम ग्रुप पे डाल दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप जिन बच्चों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया कर लीजिए, क्योंकि आप, वहां पर आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें अपलोड की जाती हैं, जैसे कि ओल्ड पेपर हो गए, नोट्स हो गए, फॉर्मूले हो गए, काफी सारी चीजें मैं वहां पे डालता हूँ, तो आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कीजिए, ठीक है। बाकी कैसी लगी वीडियो और क्लास कैसी लगी आज की, एक बार कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सवालों के साथ, तब तक के लिए खुश रहें, मस्त रहें, जय हिंद। <clears throat>